हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? मैं AMIT TALDA, आपका फ्रेंड, फिलोसोफर एंड गाइड। तो VERIFICATION एंड CERTIFIED COPIES का अनाउंसमेंट आ गया है, ठीक है। तो फटाफट मैं आपको बेसिक डिटेल्स बता देता हूँ VERIFICATION और CERTIFIED COPIES थ्रू ICSI। फिर किसको करना चाहिए ट्राई, ठीक है, क्या पैरामीटर होना चाहिए, क्या यार्डस्टिक होना चाहिए, कैसे ये सोचते हैं, डिसाइड करते हैं, ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो पूरा आखिरी तक देखें, एज यूजुअल वीडियो देखेंगे तो ही नॉलेज ट्रांसफर होगा, ठीक है। और वीडियो फटाफट लाइक कर दें, ठीक है, वीडियो लाइक कर दें, चैनल सब्सक्राइब कर दें अगर आप नए स्टूडेंट हो। बहुत सारा मटेरियल आने वाला है, बहुत सारे अपडेट्स, बहुत सारा गाइडेंस, बहुत सारे रिविजन वीडियोस, मैराथन सब आने वाले हैं। तो make sure you subscribe my YouTube channel and share the video उन सारे लोगों के साथ जो सोच रहा है कि वेरीफाई कराना कि नहीं, सर्टिफाइड कॉपी मंगाना कि नहीं, ये जो सोच विचार कर रहे हैं उन सारे बच्चों के साथ ये वीडियो आप शेयर कर दें। चलिए लेट्स स्टार्ट। तो वेरिफिकेशन ऑफ मार्क्स, ठीक है, वेरिफिकेशन का सबसे पहले मतलब क्या है? सबसे पहले मैं elephant in the room address कर देता हूं कि रीचेकिंग नहीं होती, ठीक है, rechecking is not allowed as per ICSI rules, ठीक है। CA, CS, CMA तीनों में अभी तक रीचेकिंग का पावर है ही नहीं, ठीक है। तो आपका पेपर फ्रेश डबल से चेक किया जाए ऐसी कोई फैसिलिटी है ही नहीं, ठीक है। तो रीचेकिंग नहीं होती है, वेरिफिकेशन होता है। तो what do you mean by verification? Verification में बेसिकली नंबर वन चेक किया जाता है कि कोई अनचेक्ड आंसर तो नहीं है। जो चेक हो गया ना उसको रीचेक नहीं कर सकते, जो अनचेक्ड रह गया वो चेक करके मार्क्स दिए जाते हैं और वो एडअप हो जाते हैं। दूसरा है कि टोटलिंग मिस्टेक तो नहीं है, अलग-अलग पेजेस के नंबर्स होते हैं, वो फ्रंट पेज पे लिखे जाते हैं, तो वो बरोबर फ्रंट पेज पे गए कि नहीं गए, उसमें कोई एरर तो नहीं है। फिर जो फ्रंट पेज पे टोटलिंग होती है वो टोटल बरोबर की है कि नहीं की है, सारे पेजेस के मार्क्स प्रॉपरली काउंट हुए हैं कि नहीं हुए हैं, ठीक है। तो ये जो भी मैनुअल एरर्स होते हैं वो सब चेक किए जाते हैं कि हुए हैं कि नहीं हुए, हुए हैं तो वो सब उसको करेक्ट किया जाता है, और अनचेक्ड आंसर है तो वो चेक किए जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा कुछ भी नहीं किया जाता, रीचेकिंग नहीं की जाती है। जहां जहां आपको जीरो है वो फिर से चेक नहीं होता है, जीरो मिला है मतलब वो चेक हुआ है। जहां जहां जो जो नंबर्स मिल गए हैं उसको फिर से इवेल्युएट नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो बस इतना ही स्कोप होता है वेरिफिकेशन ऑफ मार्क्स का, ठीक है। तो क्या क्या है डिटेल्स, ठीक है, कब से अप्लाई कर सकते हो सर? वो आज से शुरू हो गया है, 26 फरवरी से स्टार्ट है और ये आप कर सकते हो 18 मार्च तक, ठीक है। मैं लिख के दे देता हूं समरी, वेरिफिकेशन ऑफ मार्क्स, ठीक है। आप नोट कर लेना या स्क्रीनशॉट ले लेना। लास्ट डेट 18 मार्च, ठीक है, 18 मार्च एटीन्थ मार्च 2023, ठीक है, ये लास्ट डेट है। फीस है सर टू फिफ्टी रुपीज़ पर पेपर, ठीक है, पर पेपर, ठीक है, पर पेपर टू फिफ्टी रुपीज़ लगते हैं इसमें। ऑनलाइन आपको अप्लाई करना होता है, ठीक है, लॉगिन आईडी में आपके ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है, आप लॉगिन आईडी में जाके कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। VERIFICATION में क्या कवर्ड है मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, ठीक है, उस हिसाब से आप एक्सपेक्टेशन रखें। तो पूरा यूजर मैनुअल भी है, प्रोसेस पूरा इसमें दिया है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे देता हूँ, ठीक है, पूरा प्रॉपरली दिया हुआ है कि देखो आपको मॉड्यूल में जाना है, मॉड्यूल में एग्जाम का ऑप्शन है, ड्रॉप डाउन आएगा एग्जाम, एग्जाम के अंदर आपको प्लस पे क्लिक करना है तो उसमें दिखेगा VERIFICATION और इंस्पेक्शन और CERTIFIED COPY, उसके अंदर आपको जाना है <coughs> सॉरी, और फिर आपको ऐड न्यू रिक्वेस्ट में जाना है, ठीक है, ऐड न्यू रिक्वेस्ट में आप जाओगे, फिर पूरा फॉर्म खुलेगा, आपको सारी डिटेल भरनी है, फिर ड्रॉप डाउन आएगा, पूछेगा VERIFICATION है, CERTIFIED COPY है कि इंस्पेक्शन है, ठीक है, तो आपको VERIFICATION टिक करना है और फिर बस फीस पे कर देनी है, ठीक है। सब्जेक्ट्स टिक करने हैं, क्या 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 सब्जेक्ट्स हैं टिक करना है, और ये ठीक है टिक करके अमाउंट आ जाएगा पर सब्जेक्ट के हिसाब से, वो आपको पे करना है और आपकी रिक्वेस्ट चले जाएगी, ठीक है, कुछ खास प्रोसीजर नहीं है। चलो, तो प्रोसीजर मैंने आपको बता दिया, लास्ट डेट बता दिया और मैंने आपको फीस बता दी, ठीक है। अब ध्यान दो, अब आपको ये VERIFICATION करवाना चाहिए कि नहीं। देखो बात सिर्फ टू फिफ्टी रुपीज की है, ठीक है, नुकसान कुछ नहीं है, अगर इसमें मार्क्स कम भी हो सकते हैं, ठीक है, हुए नहीं है, मैंने बहुत कम देखा है कि किसी के मार्क्स कम हुए हो, कम, लेकिन थेरोटिकली कंसेप्चुअली हो सकते हैं कि अगर कहीं डबल काउंटिंग हो गई, ठीक है, मार्क्स कम होने के चांसेस ही कम है। अगर आंसर अनचेक्ड रह गया, चेक किया जाएगा, पॉजिटिव ही होगा, मार्क्स ऐड होंगे, वहां नेगेटिव नहीं जा सकते। फिर कोई चीज फ्रंट पेज पे नहीं आई है तो वो आ जाएगी, तो उससे भी मार्क्स बढ़ते ही हैं, कम नहीं होते। कम कब हो सकते हैं कि डबल काउंट हो गया है, कोई नंबर, कोई पेज, कोई चीज डबल काउंट हुई है, तो बहुत ही रेयर होती है, चांसेस ही बहुत कम है। या कैरी फॉरवर्ड बरोबर नहीं हुई है, भाई आपके आंसर में टू, टू मार्क्स लिखा है पर फ्रंट पेज पे उन्होंने गलती से थ्री मार्क्स लिख दिया है, तो वो करेक्ट किया जाएगा, टू मार्क्स ही कर दिया जाएगा, एक मार्क कम हो सकता है, ठीक है, पर ऐसा बहुत रेयर हो सकता है। बट कंसेप्चुअली थेरोटिकली मैं बात करूं तो ये ऐसा हुआ होगा तो वो भी करेक्ट किया जाएगा और मार्क्स कम भी हो सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप पास हो गए हो तो मत करो, ठीक है, पास हो गए हो तो क्यों जर-, करने की जरूरत क्या है, ठीक है। जो फेल हुए हैं, जो एनी विच वे फेल हुए हैं, जो एनी विच वे फेल हुए हैं, जिनके रिजल्ट को कोई खास फर्क भी नहीं पड़ता है, वो लोग डेफिनेटली VERIFICATION के लिए जा सकते हैं। It's a matter of a decision, monetary decision है ये। सर मेरे सात मार्क कम है, मेरे पंद्रह मार्क कम है, मेरे पच्चीस मार्क कम है, क्या फर्क पड़ता है भाई? At the end of the day ढाई सौ रुपए की ही बात है।
अगर आपके मन में कोई बात रह गई है कि आपका पेपर अच्छा गया था, नहीं मेरे को बहुत कम मिले हैं, तो ये ढाई सौ रुपये में अगर आप इसको ठीक कर सकते हो तो प्रॉब्लम क्या है? ढाई सौ रुपये अफोर्ड नहीं कर सकते तो फिर सोच के फायदा क्या है? समझ रहे हो? It's a matter of money. लोग कंफ्यूज कर देते हैं अपने आप को। सिंपल मॉनेटरी डिसीजन है, जितने नंबर ऑफ पेपर्स हैं इंटू टू फिफ्टी, ये अमाउंट आप अफोर्ड कर सकते हो, अप्लाई कर दो, किसी से पूछने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मार्क्स बड़े बड़े बहुत ज़्यादा भी बढ़ चुके हैं काफ़ी लोगों के, क्योंकि अगर सपोज तीन चार पेजेस आपके अनचेक्ड रह गए तो हो सकता है बहुत ज़्यादा मार्क्स बढ़ जाए, मतलब वो क्या मैनुअल एरर हुई होगी किसको नहीं पता, ठीक है। तो बढ़ने के लिए तो मार्क्स डबल भी हो सकते हैं, वो डिपेंड करता है, किस्मत है, वही कह रहा हूँ, लक फैक्टर है। अप्लाई करके भूल जाओ, सिंपल फंडा मैं बताता हूँ हमेशा, अप्लाई करके भूल जाओ। अप्लाई क्यों किया? मन की तसल्ली के लिए कि भाई कुछ गलती हुई होगी, कोई मिस्टेक हुई होगी तो मिल जाएगी और मेरी किस्मत होगी तो हो जाएगा। पर अगर कोई मिस्टेक हुई नहीं है, मैं जेन्युइनली फेल हुआ हूं, तो आप पढ़ाई पे लग जाओ, ठीक है, वही कह रहा हूं, पढ़ाई पे लग जाओ, अप्लाई करके भूल जाओ। सिक्स टू एट वीक्स के बाद रिजल्ट आता है, डेढ़ से दो महीने के बाद, ठीक है। तो you can not wait for verification result, ठीक है, डेढ़ से दो महीना लगता है, ठीक है, उतना पेशेंस रखें तो ही अप्लाई करें, ठीक है। क्लियर है क्या यहां तक VERIFICATION? चलो अब आते हैं सर्टिफाइड कॉपी। अच्छा, एक और क्लैरिफिकेशन कि सर क्या हम VERIFICATION RTI से करा सकते हैं? तो आंसर है नो, ठीक है। VERIFICATION सिर्फ और सिर्फ आईसीएसआई से ही होता है, इट्स अ सेपरेट सर्विस जो RTI में कवर्ड नहीं होती है। तो अगर आपको वेरीफाई कराना है आपको आईसीएसआई से ही कराना है, ठीक है। When it comes to certified copies तो ये आप दोनों से करा सकते हो, मतलब किसी एक से करा सकते हो, आईसीएसआई से भी करा सकते हो, RTI से भी करा सकते हो। ऑब्वियसली RTI का चार्ज काफी कम है तो RTI आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। उस पर एक सेपरेट वीडियो मेरा बनाया हुआ है प्रोसीजर का, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूं, आप प्रोसीजर समझ लो और आप अप्लाई कर दो, ठीक है। चलो तो अभी सर्टिफाइड कॉपीज का क्या चार्ज है आईसीएसआई का, आ जाओ देख लेते हैं। तो इसका लास्ट डेट है 26 फरवरी से आज से स्टार्ट हो गया है और इसका लास्ट डेट है ट्वेंटी सेवेंथ मार्च, ठीक है। ट्वेंटी सेवेंथ मार्च 2023 तक आप अप्लाई कर सकते हो थ्रू आईसीएसआई। अब RTI के लिए कोई डेट नहीं है, बट प्रैक्टिकली यही डेट है, ठीक है, यही डेट है। जो डेट तक आईसीएसआई एक्सेप्ट कर रहा है उसी डेट तक RTI से भी एक्सेप्ट किए जाएंगे। तो RTI के लिए भी इनडायरेक्टली यही डेट होती है, कहीं लिखा हुआ नहीं है, कहीं लिखा हुआ नहीं है। ये मेरा मैं एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूं, क्योंकि कोई डेट ही नहीं होती फिर तो आप कभी भी अप्लाई करो।
सोच के देख लो, अगला एग्जाम आने वाला है और आप पिछला कॉपी कभी भी मंगा रहे हो, ऐसा नहीं होता। फिक्स डेट्स ही होती है, कहीं लिखा हुआ नहीं है। सो आई एम अज्यूमिंग कि आईसीएसआई के सेम डेट्स होंगे। जब तक आईसीएसआई एप्लीकेशन एक्सेप्ट कर रही है, RTI से भी एक्सेप्ट होंगे ही होंगे, ठीक है। तो आप मान के चलो कि RTI के लिए भी यही लास्ट डेट है, ठीक है। फिर इसका जो चार्ज है सर, वही सबसे बड़ा पंगा है, वो है 500, ठीक है। 500 पर सब्जेक्ट, 500 पर सब्जेक्ट चार्ज लगता है, ठीक है, ठीक है। इसका भी सेम प्रोसीजर है, Certified Copies वाला जो मैंने आपको VERIFICATION के लिए बताया, सेम प्रोसीजर है, उसी ड्रॉप डाउन में Certified Copies भी आता है, ठीक है। तो आपको उसके हिसाब से करना है। क्लियर है क्या यहां तक? अब एक और ऑप्शन होता है इंस्पेक्शन, ठीक है। इंस्पेक्शन का मतलब होता है फिजिकल इंस्पेक्शन, कि आप आईसीएसआई का जो नोएडा ऑफिस है वहां जाके अगर फिजिकली कॉपी देखना चाहते हो तो वो भी आप देख सकते हो, that is called as inspection. तो सिर्फ एक ही लोकेशन पे जाके देखना होता है, तो इसलिए वो रिकमेंडेबल नहीं है, उसको आप कंप्लीटली इग्नोर करो। सीधे सीधे Certified कॉपी बुला लो, ईमेल पे आ जाता है, डाउनलोड हो जाता है, प्रिंट करके बढ़िया पैकी आप अपना इवैल्यूएशन कभी भी कर सकते हो आराम से, आपके पास वो हमेशा के लिए कॉपी रहती है। तो इंस्पेक्शन यूजलेस है, ठीक है। क्यों दिया है मुझे भी नहीं समझा आज तक, ठीक है। तो वो नोएडा ऑफिस एक ही ऑफिस में अवेलेबल होता है। क्लियर है? क्लियर है क्या? ठीक है। अब एक और बात कि Certified कॉपी के लिए अगर आप जा रहे हो, ठीक है, Certified कॉपी थ्रू आईसीएसआई, ठीक है, आईसीएसआई के थ्रू Certified कॉपी के लिए जा रहे हो तो इट इंक्लूड्स VERIFICATION, ठीक है, वो वेरीफाई होके ही आती है, तो अगर कुछ चेंजेस होंगे तो वो हो जाएंगे, ठीक है। VERIFICATION वाला जो पूरा प्रोसीजर है वो सेम फॉलो किया जाता है बाय आईसीएसआई। अब वो सेम प्रोसीजर RTI में फॉलो होता है कि नहीं, ये कहीं लिखा नहीं है, ठीक है, मुझे पता नहीं है, मैं मेरा बता रहा हूं, ठीक है। तो RTI का कोई प्रूफ नहीं है, कहीं लिखा नहीं है कि RTI के थ्रू भी जब आप कॉपी बुलाओगे तो वो वेरीफाई होके आएगा, कहीं लिखा नहीं है, मेरे नॉलेज में नहीं है, ठीक है। तो किसी के पास कोई डॉक्यूमेंट होगा तो आप भेज सकते हो। ओपिनियंस मत बताओ, ओपिनियंस तो 10 लोग हैं, 10 ओपिनियन होंगी, ओपिनियंस से मैं डिसीजंस नहीं लेता, ना मैं गाइड करता हूँ। तो कोई डॉक्यूमेंट है, कहीं लिखा हुआ है कि यस RTI के थ्रू भी आप मंगा रहे हो तो वो वेरीफाई होके ही आता है, तो आप भेजें, डॉक्यूमेंट भेजें, लिंक भेजें, जो भी ऑथेंटिक कुछ डॉक्यूमेंट है, वेबसाइट है, आप भेज सकते हैं, ठीक है, मेरे नॉलेज के लिए। मेरे नॉलेज में वो नहीं होता है, ठीक है। तो अगर किसी को वेरीफाई भी करना है, ठीक है, वेरीफाई भी करना है और कॉपी भी देखना है, काफी लोगों का ये नीड होता है, ठीक है, कि हमको वेरीफाई भी करना है, हमको कॉपी भी देखना है, <coughs> सॉरी, तो दोनों अप्लाई करने की जरूरत नहीं है। जब आप Certified कॉपी के लिए अप्लाई कर रहे हो, that includes verification as well, तो तब आपको आईसीएसआई के थ्रू Certified कॉपी मंगाना ज्यादा बेटर होगा, VERIFICATION भी हो जाएगा, कॉपी भी मिल जाएगी, ठीक है। बट चार्ज रहेगा 500 पर सब्जेक्ट, ठीक है। चलो क्लियर है? सारे इंफॉर्मेशन मैंने दे दी है, ठीक है। स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो, ठीक है। VERIFICATION का ये है, ठीक है, ये RTI का है, इसमें भी टाइम सेम लगता है, 6 टू 8 वीक्स। स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो। RTI का प्रोसीजर का जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे देता हूं, जिनको RTI के थ्रू जाना है वो RTI के थ्रू जा सकते हैं, ठीक है। सारा प्रोसीजर मैंने उसमें बताया हुआ है। सर आप क्या रिकमेंड करेंगे? तो इसमें भी वही है भाई, बात अफोर्डेबिलिटी की है, आज आके पैसों की बात होती है। अगर आप 500 रुपये पर सब्जेक्ट अफोर्ड कर सकते हो तो चुपचाप आईसीआईसीआई के थ्रू जाओ, VERIFICATION भी हो जाएगा, कॉपी भी मिल जाएगी। बात अगर पैसों की है, अफोर्ड नहीं कर पा रहे हो, बहुत ज़्यादा चार्ज लग रहा है आपको, तो आप RTI के थ्रू जाओ, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो it's a matter of financial decision, ठीक है, उसको और कोई पैरामीटर से आप इवेल्युएट मत करो। चलो ठीक है, तो सारी इंफॉर्मेशन मैंने दे दी है। आई होप आपने पूरा वीडियो आखिरी तक देखा होगा, सारे पॉइंट्स आपको क्लियर हो गए होंगे। कुछ अगर नहीं हुआ होगा, कोई वीडियो में कवर नहीं हुआ है, तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, ठीक है। Thank you so much. Do like the video, do subscribe my channel for more such videos and do share the video with all your friends जो ये डिसाइड करना चाहते हैं कि VERIFICATION करें या ना करें, कॉपी बुलाएँ ना बुलाएँ, ठीक है। किसी को भी अगर लगता है कि यार मेरे को मेरे मन चाहे मार्क्स नहीं मिले, तो कॉपी बुलाना हमेशा बेटर रहता है, आपको अगले अटेम्प्ट के लिए हेल्प हो जाती है, अगले अटेम्प्ट के लिए हेल्प हो जाती है, आपको एक डायरेक्शन मिलता है कि आपको काम कहाँ करना है, आपने क्या लिखा था, उस पर क्या मार्क्स मिले। ये जो नॉलेज है ये बहुत काम आती है for preparing the next attempt. वो आप टीचर्स को भी दिखा के टीचर्स से भी इनपुट ले सकते हो, सर मेरा पेपर अच्छा गया था, मैंने पूरा पेपर सॉल्व किया था। इन सबसे टीचर आपकी कोई हेल्प नहीं कर सकता। वहां पेपर में आप क्या लिख के आए हो, दैट ओनली मैटर्स। आपको कितना आता है कोई फर्क नहीं पड़ता, आप वहां क्या लिख के आए हो वही अल्टीमेट ट्रुथ है, वही चेकर ने चेक किया है, उसी के बेसिस पे आपका रिजल्ट आया है। तो वो देखना, उसके बेसिस पे आपको इवेल्युएट करना हमेशा एक्यूरेट रहता है। क्लियर है? इमोशंस से काम नहीं होता। काफी लोग इमोशंस दिखाते हैं, नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स काउंट करवाते हैं, 6 अटेम्प्ट हो गए तो मैं क्या करूं, 6 अटेम्प्ट हो गए तो पास कर दें, 6 अटेम्प्ट हो गए तो मतलब आपकी कोई गलती नहीं है, सब इंस्टीट्यूट की गलती है। अरे ऐसे थोड़ी होता है भाई। पेपर दिखाओ, पेपर बुलाओ, पेपर दिखाओ, फिर जब पेपर लेके बैठेंगे ना, फिर आपको शर्म आएगी कि आप क्या लिख के आए हो, आपकी लैंग्वेज कैसी है, आपकी हैंडराइटिंग कैसी है, आपकी प्रेजेंटेशन कितनी है, आप कितना पेपर छुड़ा के आए हो। वो जब लेके बैठेंगे ना, फिर तगड़ी बात होगी, फिर थोड़ा सा रियलिस्टिक बात होगी, ठीक है। तो बुला लो पेपर, ठीक है, पेपर बुला लो, हमेशा हेल्प करेगा आपको, पर्सनली भी हेल्प करेगा, टीचर्स को दिखाने के लिए भी काम आएगा, इनपुट्स वगैरह बहुत अच्छे से आपको मिल पाएंगे, ठीक है। तो आई ऑलवेज रिकमेंड कि आप CERTIFIED COPY बुला लो, कहीं भी अगर आपको अगले टाइम में हेल्प चाहिए, डायरेक्शन की नीड है, आपको समझ नहीं आ रहा है, कॉपी बुला लो, it will always give you a direction, ठीक है। चलिए, थैंक यू सो मच।